Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, RMPSU से जो बच्चे B.Ed, LLB और B.A.LLB के सेकंड ईयर में हैं, तो उन लोगों के एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। तो कितना क्या है ऑफिशियल लेटर के साथ हम जानते हैं, समझते हैं अच्छी तरीके से। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, दिनांक 24 मार्च 2023 को अभी अभी इस लेटर को पब्लिश किया गया है। ये आप देख सकते हैं सत्रह बाईस तेईस के द्वितीय वर्ष B.Ed, LLB और B.A.LLB की परीक्षाएं दिनांक 28 अप्रैल 2023 से प्रस्तावित हैं। तो इसका एग्जामिनेशन शेड्यूल और अच्छे से मैंने समझा दिया, तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है, जाकर आप देख सकते हैं। आगे देख सकते हैं आप लोग, उक्त परीक्षाएं बहुविकल्पीय प्रणाली पर संपन्न कराई जाएंगी, मतलब आप लोग जो एग्जाम पैटर्न है वो ऑब्जेक्टिव ही रहेगा, ठीक है। संज्ञान में आया है कि उक्त परीक्षा हेतु अधिकांश महाविद्यालयों के परीक्षा फॉर्म अभी नहीं भरे गए हैं। काफ़ी कॉलेज ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक यूनिवर्सिटी फॉर्म जो होते हैं आपके एग्जामिनेशन फॉर्म, ये अभी तक नहीं भरे हैं। तो इसी के देखते हुए यूनिवर्सिटी ने इस डेट को एक्सटेंड किया है। तो कितना किया है तो हम अच्छे से समझते हैं। ये आप देख सकते हैं, इन्होंने अब जो आपकी डेट कर दी है वो 27 मार्च 2023 तक निर्धारित की जाती है, ठीक है। 27 मार्च इन लोगों ने आप लोगों की डेट को एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है। उक्त परीक्षा फॉर्म 28 और 29 मार्च को भरोगे आप लोग तो पाँच सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ आप लोगों को अपना परीक्षा फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। तो आपकी पहली डेट तो क्या है, 27 मार्च तक एक्सटेंड कर दी गई है। अगर उससे डिले होते हो आप लोग, अगर 28 या फिर 29 को करते हो तो आप लोगों को पाँच सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ अपना फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद ये जो आगे की लाइन है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। फिर आप लोगों के बेसिकली कॉलेज वाले ही भरते हैं, मतलब आप लोगों के जो ये फॉर्म है वो कॉलेज वाले ही भरते हैं। तो कॉलेज वाले जो फीस पूरी जनरेट करते हैं वो यूनिवर्सिटी को पहुँचाएंगे। तो उसकी डेट है तेईस एक सॉरी इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक ये कॉलेज वाले यूनिवर्सिटी को पहुंचाते हैं आप लोगों के परीक्षा फॉर्म की फ़ीस को पूरी, ठीक है। तो आप लोगों की जो डेट है पहली तो 27 मार्च है। उसके बाद अगर आप लोग 28 और 29 मार्च को फिल करवाते हो तो पाँच सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ आप लोगों को फ़ीस भरनी पड़ेगी, ठीक है। और जो कॉलेज वालों के थ्रू जो फीस जाएगी यूनिवर्सिटी को वो इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक जाना सुनिश्चित करें। अगर यहाँ तक नहीं करते हैं तो आप लोग पेपर नहीं दे पाओगे, तो इसलिए अपने कॉलेज कॉन्टैक्ट करिए, उनसे बोलिए कि अगर हमारे परीक्षा फॉर्म नहीं भरे गए हैं तो जल्द से जल्द भर दें, क्योंकि फिर हम लोग पेपर में प्रॉब्लम हो सकती है हम लोगों को, ठीक है। तो फ्रेंड्स यही अपडेट थी छोटी सी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए टेक केयर, बाय।